नमस्कार, आज जो एलान में करने जा रहा हूँ, उसका असर केवल दिल्ली की शिक्षा विवस्था ने, मैं समझता हूँ कि भविश्य में हमारे देश की शिक्षा विवस्था पर भी बहुत गहरा असर पढ़ने वाला है। आज हम लोगों ने दिल्ली की कैबिनेट में दिल्ली बोड आफ स्कूल एज़ुकेशन के गठन की एप्रूवल दे दिय है। दिल्ली में अलग से अब एक दिल्ली बोड आफ स्कूल एजुकेशन बनाया जाएगा। यह कोई मामूली शिक्षा बोर्ड नहीं है, जैसे हर राज्य का अपना एक शिक्षा बोर्ड होता है, तो ऐसा नहीं है कि अब दिल्ली में हमारी सरकार है तो हमने तैक कि हम भी एक अपना अलग शिक्षा बोर्ड बनाएंगे, ऐसा नहीं है, यह शिक्षा बोर्ड बनाने की क्यों पड़ी और इस शिक्षा बोड़ के जरी हम क्या हासिल करना चाहते हैं कि पूरा देश देख रहा है कि पिछले छे साल के अंदर दिल्ली की शिक्षा व्यवस्था के अंदर करांतिकारी परिवर्तन हुआ हैं पिछले छे साल में सबसे पहले हमने यह यात्रा शुरू की कि हमने दिल्ली के बजट का लगबग 25 प्रतिशत हर वर्ष बजट का 25 प्रतिशत पैसा शिक्षा के ओपर खर्च करना चालू कर दिया इससे क्या हुआ सरकारी स्कूलों की शांदार बिल्डिंग बनने लगी स्कूलों के अंदर अच्छी लैब्स बनने लगी स्कूलों के अंदर अच्छे कम्रे बनने लगे स्कूलों के अंदर अच्छे ऑडिटोरियम बनने लगे स्कूलों में स्विंग पूल्स बनने लगे स्कूलों की साफ सफाई की विवस्था अच्छी होने लगी, स्कूलों की सेक्योरिटी अच्छी होने लगी, स्कूलों के अंदर टॉयलेट्स अच्छे हुए, स्कूलों के क्लास्रूम्स के अंदर अच्छे डेस्क आने लगे, अच्छे ब्लैक बोर्ड्स आने लगे, एक तर थी जब सरकारी स्कूलों पर हमने 25 प्रतिशत बजट खर्च करना चालो किया तो सरकारी स्कूलों का पूरा काया पलट होने लगा दूसरा बड़ा परिवर्तन हमने किया कि अपने टीचर्ज को और प्रिंसिपल्स को बहुत बड़े स्तर के ऊपर हमने ट्रेनिंग करने के लिए भेजा हमने उने Cambridge भेजा, Singapore भेजा, Finland भेजा, America भेजा, Canada भेजा, I am Lakhnau भेजा, I am Ahmedabad भेजा, हमारे धेर सारे teachers और principals वहाँ से training करके लोटे हमने अपने बच्चों को foreign भेजना चालो किया, हमने अपने बच्चों को chemistry, physics, maths के Olympiad के लिए विदेशों में भेजा, हमारे बच्चों ने भारत का नित्रत्व किया और कई जगहों से हमारे दिल्ली के बच्चे medal जीत के लोटे जब ये teachers और बच्चे वापस लोटे तो इनके अंदर एक जबरदस्त आत्म विश्वास था और कुछ कर गुजरने की इच्छा थी तीसरा हमने बड़ा परिवर्तन किया कि हमने अपने principals को empower किया अभी तक हर स्कूल के अंदर दिल्ली सरकार का डिरेक्टोरेट ओफ एजुकेशन का बहुत जादा interference होता था चोटी-छोटी चीजों के उपर school में कुछ भी खरीदना है school में कुछ भी repair कराना है सरकार से permission लो कई-कई teachers की post कई-कई सालों तक खाली पड़ी रहती थी अब हमने principal को power दे दी principal की power 5000 रुपे से बढ़ाके 50,000 रुपे कर दी और उसको power दे दी कि अगर सरकार किसी teacher की appointment regular नहीं कर पारी तो वो एक session के लिए बाहर से किसी teacher की appointment करके अपना बच्चो को बच्चो की पढ़ाई सफर नहीं होनी चाहिए हमने हर स्कूल के अंदर estate managers की न्युकती की कई नहीं नहीं चौथा कई नहीं प्रयोक किये गए सरकारी स्कूलों के बारे में कहा जाता है कि पांच वी क्लास तक भी बच्चे आते आते उनको ना अपनी किताब पढ़नी आती है ना अपना एक लाइन पढ़नी आती है ना गनित के basic questions आते हैं उनको तयार करने के लिए हमने mission चुनोती और mission बुनियाद जैसे कारे करम नहीं नहीं प्रयोक शरू किये happiness curriculum लेके आए जिससे बच्चों को meditation कराना सिखाते हैं बच्चों के interpersonal relations अपने माबाप के साथ अपने परिवार के साथ अपने दोस्तों के साथ रिष्टे अच्छे होते हैं बच्चों के emotional needs पूरे होते हैं happiness curriculum लेके आए और entrepreneurship curriculum लेके आए तो इस तरह से कई सारे प्रयोग पिछले 6 साल के अंदर किये गए जिसकी वजह से आज दिल्ली के सरकारी स्कूलों के नतीजे 98% आने लगे हैं प्राइवेट स्कूलों से ज्यादा नतीजे आने लगे हैं हमारे बच्चों का engineering में medical में बड़े बड़े अच्छे-च्छे colleges के अंदर admission होने लगे है पेरेंट्स को भरोसा हो गया है कि अब हमारे बच्चे सरकारी स्कूलों के अंदर उनका भविश्य सुरक्षित है यह बहुत बड़ी बात है जो पेरेंट्स पहले सरकारी स्कूलों में अपने बच्चों को भीजना नहीं चाहते थे आज वो पेरेंट्स अपने बच्चों क सरकारी स्कूलों में जब बेजते हैं तो उनको भरोसा होता है कि उनके बच्चों का भविश्य सुरक्षित है बच्चों के अंदर एक जबरदस्त आत्मविश्वास पैदा हुआ है अब अगला स्टेप लेने का समय आया है अब यह तैय करने का समय आया है कि स्कूलों में क्य पढ़ाया जा रहा है, और कैसे पढ़ाया जा रहा है, हम शिक्षा क्यों देते हैं अपने बच्चों को, हम शिक्षा देते हैं तीन कारणों से और अब वो तीनों लक्षे, यह जो डिल्ली बोर्ड आफ स्कूल एजुकेशन बनाया जा रहा है, यह यह तीन लक्षे पूरे कर जो कट्टर देश भक्त हों, जो अपने देश के लिए मर मिटने का जज़बा रखते हों, हमारे बच्चे हमारे देश का भविश्य हैं, हमें ऐसे बच्चे तयार करने हैं जो आने वाले समय में हर क्षित्र के अंदर इस देश की जिम्मेदारी अपने कंदों पे उठाने के लिए तयार हो, उन्हें तयार करना पढ़ेगा अपने बच्चों को, चाहे वो साइन्स का ख्षितर हो, चाहे टेकनलोजी का ख्षितर हो, चाहे बिजनस का ख्षितर हो, चाहे व्यपार का ख्षितर हो, चाहे राजनीती का ख्षितर हो, चाहे समाजिक ख्षितर हो, हर ख्षित चाहे अच्छे इंसान बने, चाहे किसी भी धरम के लोग हों, चाहे किसी भी जाती के लोग हों, चाहे अमीर हों, चाहे गरीब हों, यह सारी दिवारे तोड़ के एक दूसरे को इंसान समझना है, और अपना जीवन एक तरफ जहां अपने परिवार के लिए वो करना है, दूस इसे तरफ अपने समाज को और दूसरे इंसानों के लिए स्वार्थ भाव से अपना जीवन जीना है ऐसे बच्चे बोड तयार करें और तीसरा आज हमारे देश के अंदर सबसे बड़ी समस्या है बड़ी बड़ी डिग्री पीएचडी करने के बाद बीए बीएस सी बीकॉम बड़ी डिग्रीयां करने के बाद भी बिच्चों को नौकरी नहीं मिल रही बच्चे घर में बिरौजजगार बैठे हैं ऐसी शिक्षा का क्या फायदा अब ये बोड ऐसी शिक्षा तयार करेगा ऐसी शिक्षा प्रणाली तयार करेगा हम क्या पढ़एंगे कैसे जाँए, ऐसे आसी शिक्षा तियार की जा जाेगी इस लिए इस борड का घठन किया जा रहा है ऐसे ऐसी शिक्षा कर तरह के लिए ऐसा शिक्षा का content त्यार करने के लिए और टक्रिया ऐसी बनाई जाए आज पूरा को पूरा शिक्षा तंतर रटने पर जोर देता है रटो और साल के अंत में तीन घंटे के पेपर के अंदर उलटके आ जाएगा यह बदलना पड़ेगा अब रटने पे जोर नहीं होगा अब समझने पे जोर होगा एक बच्चे का असेस्मेंट साल के अंथ में तीन गंटे में नहीं लिया जाएगा उसका एसेस्मेंट पूरा साल लगातार चलता रहेगा। यह इन्टरेशनल स्तर का बोर्ड बनाया जारा है जिसमें धेर सारे इंटरेशनल संस्थाओं से सहयोग लिया जाएगा। International Practices को Study किया गया है और और भी Study किया जाएगा और उन International Practices को हम दिल्ली में अपने स्कूलों में और अपने बोर्ड में लेके आएंगे इसमें High End Techniques का इस्तिमाल किया जाएगा बच्चों को पढ़ाने के लिए और बच्चों की Assessment करने के लिए जैसे मैंने बताया कि रटने के ऊपर से ध्यान हटा के अब समझने के ऊपर और Personality Development एक बच्चे को तयार किया जाएगा हमारा ये मानना है कि भगवान ने इनसान को बनाया है हर इनसान के अंदर कुछ ना कुछ अच्छाई जरूर डाली है कुछ ना कुछ उसके अंदर speciality हर इनसाons special है वो क्या special है? ये शिक्षा प्रनाली की जिम्मेदारी होगी कि उस बच्चे की speciality को निकालके उसकी किस चीज में रुची है और उसे किस चीज की ज़रूरत है उसका DI cheers किस चीज में होना चाहिए और इसे कौन सा course पढ़ना चाहिए ये शिक्षय प्रणाली निकाल के उस बच्चे को वही सिखाया जाएगा जिसमें वो माहिर है ना कि एक रट्टू तोता जो अभी बनते हैं वो बनाए जाएगा दिल्ली में 1000 के करीब लगबग सरकारी स्कूल है 1700 के करीब प्राइवेट स्कूल है इन में जितने बच्चे पढ़ते हैं mostly सरकारी स्कूल तो सभी सीबी स्कूल सारे सीबी स्कूल के हैं और 1700 जो प्राइवेट स्कूल है ये भी mostly सीबी स्कूल के हैं इस वर्ष 21-22 academic year में 20-25 सरकारी स्कूलों को हम एक साथ सारे स्कूलों को इस बोर्ड में नहीं लेके आएंगे इस साल सबसे पहले साल में 20-25 सरकारी स्कूलों को इस बोर्ड में शामिल किया जाएगा उन्हें CBSC से उनकी affiliation हटाके इस बोर्ड की affiliation दिलाई जाएगी ये कौन से स्कूल होंगे इसका चैन हम वहां के principals, teachers, parents के साथ मिलके करेंगे और हमें उम्मीद है कि 4-5 साल के अंदर voluntarily सारे सरकारी स्कूल और सारे private स्कूल जो हैं वो इस बोर्ड में शामिल हो जाएगे इसके एक governing body होगी जिसके अध्यक्षता education minister करेंगे इसके एक executive body होगी day-to-day काम के लिए जिसके अध्यक्षता एक CEO करेंगे गवर्निंग बॉडी में executive body में experts होंगे ढेच सारे industry के भी होंगे education के भी होंगे private के सरकारी स्कूलों के principles होंगे bureaucrats होंगे और आज इस निरने से मैं व्यक्तिकत तोर पे बहुत ज्यादा खुश हूं अइसा ठूं मुझे हमेशा यह लगता था पहले राजनीती में आने के पहले हम लोग Кई एंगे सेवाय करते थे और हम ही यह लगता था कि हमारी शिक्षा प्रणालीव काफी ज्यादा दूशित है जिसकी वज़े से देश की कई सारी समस्याइं अगर शिक्षा को ठीक किया जाए तो देश की कई समस्याओं का समाधान निकल सकता है। पिछले छे साल की हमारी यत्रा काफी अच्छी रही और मैं समझता हूं कि अब यह जो अगला चरण है जिसमें इस बोड का गठन किया जा रहा है इसके जरिए शिक्षा के क्षित्र में मूल चूल परिवर्तन होगा और हमारे जो बच्चे शिक्षित होके निकलेंगे वो यह एक तरफ देश की बागडोर संभालने के लिए तैयार होंगे और दूसरी तरफ अपने परिवार को का पाला-पालन कोशन करने के लिए भी तैयार होंगे अच्छे इंसान बनेंगे बहुत-बहुत शुक्तिया कि मत बच्चे बागगो प्लड़ने डोगना सागलने की कैस को कि मत बच्चे हो इंसे का लिए कि मत स्थ क्वेश्च प्रेशनी कि मत उल देती हैं प्लड़ने के वागगोरा को कुछ्चे हो तैयार है।